नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से राजनीतिक अखाड़ा में। राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में आज Congress की सरकार बनने जा रही है। तीनों ही राज्यों में आज नए मुख्यमंत्री शपथ लेंगे, लेकिन Mayawati और Akhilesh Yadav इस समारोह में शामिल नहीं होंगे। बता दें कि राजस्थान में जहां Congress की पांच साल के बाद सरकार बन रही है, वहीं मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में पार्टी पंद्रह साल के लंबे इंतजार के बाद सत्ता पर काबिज होने जा रही है। राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में नई सरकार का शपथ ग्रहण समारोह आज 2014 के लोकसभा चुनाव और पिछले कई विधानसभा चुनावों में हार का मुंह देखने के बाद Congress के लिए इन तीनों राज्यों में सरकार बनाना 2019 के लोकसभा चुनावों से पहले काफी अच्छे संकेत के रूप में आए हैं। इसलिए पार्टी ने तीनों ही जगहों पर होने वाले शपथ ग्रहण के लिए सभी विपक्षी दलों को न्योता भी भेजा है। दरअसल Congress की पूरी कोशिश है कि वो अपने नेतृत्व में 2019 के लोकसभा चुनाव के लिए विपक्षी एकता को दिखाए। इससे पहले Congress ने कर्नाटक में एच डी कुमारस्वामी की सरकार के शपथ ग्रहण समारोह में ऐसा दिखाने की कोशिश की थी, लेकिन इस बार शायद यह दृश्य देखने को ना मिले, क्योंकि हिंदी पट्टी के इन तीन ही राज्यों में Congress सरकार बनने के जश्न में दो प्रमुख सहयोगी पार्टियां शामिल नहीं हो रही हैं। मध्य प्रदेश में बहुमत के आंकड़े को न छू पाने वाली Congress पार्टी को समर्थन का ऐलान करने वाली समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी न तो कमलनाथ के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होगी और न ही राजस्थान और छत्तीसगढ़ में होने वाले शपथ ग्रहण समारोह में। तेईस मई को कर्नाटक में Congress के समर्थन से एच डी कुमारस्वामी की सरकार के शपथ ग्रहण समारोह में Mayawati, Akhilesh Yadav, ममता बनर्जी, Sharad Pawar, तेजस्वी यादव, एम के स्टालिन, अजित सिंह, सीताराम येचुरी, हेमंत सोरेन, अरविंद केजरीवाल और Chandrababu Naidu भी शामिल हुए थे। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि Congress के लिए महागठबंधन का होना कितना जरूरी है और Congress ये अच्छी तरह जानती है कि बिना इन सहयोगी के वह बहुत ज्यादा कमजोर रहेगी 2019 लोकसभा चुनावों में। लेकिन इस महागठबंधन बनने के रास्ते में ममता बनर्जी, Mayawati और अब Akhilesh Yadav हैं, जो हर कुछ दिनों में यह एहसास करा देते हैं कि विपक्ष में सब कुछ ठीक नहीं है। ऐसी परिस्थिति जहां Congress और कुछ अन्य दलों के लिए चिंता का विषय है, वहीं यह BJP के लिए राहत की बात है, क्योंकि ये तो सभी जानते हैं कि विपक्ष के किसी भी दल के लिए अकेले या कुछ सहयोगियों को लेकर Narendra Modi या भाजपा को रोक पाना उनके लिए असंभव है। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आप हमारे वीडियोस को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और हमारे ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड भी कर सकते हैं। Thank you.